नमस्कार दोस्तों आप देखें हम्मारा यूट्यूब चैनल जितिंदर मशिनवी कंपमी और हम आपके लिए आज देखे आए हैं नोटबुक मैनुफेक्शनिंग बिजनस के बारे में कि कैसे शुरुआत करते हैं क्या मशिनवी रिक्वाइड होता है उसका और कैसे कैसे दंधेशनिया हुआ है ऐसका में कोपा क कहुतेशनिया है यह पुद्य देख सकते हैं यह पेपर है बचं में यूट लगाया है और यह टाइटल बेपर है ये सारे चीजे हमने count करके पहले त्यार कर लेनी है त्यार करने के बाद ये मिशीन आधी है हमारी stitching, folding and squaring मुषी Automatic stitching आपका automatic folding होगा और automatic square होगे बाहर निकलेगा हमने यहाँ पे त्यार करके लग देनी है यहाँ हम आप automatic klip करेंगे इसमें automatic stitching करके पूरा स्केर होके आप देख सकते हो पूरा ऐसे का त्यार होगा त्यार होने के बाद एंड में जो हमारा वेस्ट पेपर इदर आ रहा है इसको हमने कटिंग करना कटिंग आप हमारे कörtस्ता कर दिए अगरा पैकिंग की बात करते हो कर आपने लाक्स बाला प्रिवाद कटिंगं त्यार हो जाए फिनिश्ट कापी त्यार होने तो वह आप देख सकते हो अगर जैसे तो एक तो फिन्स हम्रें आपका सेंटर में आता है बराबर पिन लगता सारा पूरा अपको प् लाले में, आपके होकर आपने लामी लाले के ऐसी लाइन कैसे सट लासी श्रिंक करने के लाल साब लाले टाए हैं में जाती जाते ही हैं में इसरे मी정र दाले में और जाने कोपी कोप सब्सक्राइब वह दोस्के पार। अपने स्पार्ल पंचिंग करना कि आपका फैल होती है यह आपका उता है इसनोड्बुक नोड़िक हो दिल्ट को दियार करना कि आपका सक्वाइब्ट पूरा वेतर लगा हो है दोस्तो अपने अगर हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज प्लीज सब्सक्राइब कर लें और बगल वाले घंटे को भी दबादें क्योंकि हम लाते रहते हैं नए-ने बिजनिस आइडियाज और नए नी जैनकारी के वाला प्रेल दोस्तो वीडियो में जो आप मशीन देख रहे हो यह फुली आटोमेटिक मशीन है इसमें आप सबी टाइप का बड़ा शोटा नोटबुक रिजिस्टर बना सकते हो ऐसे कि आपको मैनूल मशीन चाहिए तो मैनूल में भी आप काम शुरू कर सकते हो जो कि आपका कम बजट मे भी शुरू हो जाता है झाल कर सकते हो जाता है झाल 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 तो दोस्तो नोटबुक्स को त्यार करने के बाद काम आता है उसको पैक करने का तो उसके लिए इस्तमाल होती है नोटबुक श्रिंग पैकिंग मशीन इसमें आपने पांच पांच छेशे नोटबुक का सेट बना के उपर लैमिनेशन चटा के रख देना है और इसने आपके नोटबुक को रैप कर देना है जैसे कि आप वीडियो में देख रहे हैं आपने नोटबुक को उसके बीच में लैमिनेशन चटा के रखना है और इसने आपको श्रिंग रैप करते जाना है तो जिस वज़े से आपका notebook का कोभी moisture नहीं आता और notebook को जितने मर्जी दिर आप stock में रख सकते हो तो इसका वीडियो आप देख सकते हो कितना असान काम है ये लिए उन्हाँ तो जितने मर्ज़ की का जो आता सब्सक्राइब देख सकते हो उन्हाँ ए सकते हो